हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS number one पे। ncert saar sangrah के सीरीज में आज हम लेकर आए हैं आधुनिक भारत का इतिहास, जिसका पहला टॉपिक होगा ब्रिटिश राजनीति एवं प्रशासनिक नीतियाँ। वीडियो शुरू करें इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें, जिससे बाकी सभी दोस्तों को इसका लाभ मिल सके। आइए शुरू करते हैं। अंग्रेजों का भारत पर वास्तविक राजनीतिक नियंत्रण कब प्रारंभ हुआ? तो अंग्रेजों का भारत पर वास्तविक राजनीतिक नियंत्रण इलाहाबाद के संधि से प्रारंभ हुआ। इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। भारत में द्वैध शासन किसके द्वारा लागू किया गया था? तो भारत में द्वैध शासन लॉर्ड कर लॉर्ड क्लाइव के द्वारा लागू किया गया था। वर्ष सत्रह सौ बहत्तर में किस गवर्नर ने द्वैध शासन समाप्त कर दिया था? तो वारेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में द्वैध शासन समाप्त कर दिया था। अगला है, भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता वारेन हेस्टिंग्स को माना जाता है। वारेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत वर्ष सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी एवं इसके मुख्य न्यायाधीश सर एलिजा इम्पे थे। तो इससे कुछ प्रश्न बन सकता है कि कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना किसके समय में हुआ था? तो वारेन हेस्टिंग्स के समय में हुआ था और उसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो सर एलिजा इम्पे थे। अगला है, भारत में पुलिस सेवा एवं सिविल सेवा का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो भारत में पुलिस सेवा एवं सिविल सेवा का जन्मदाता लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। अगला है, वर्ष अठारह में प्रथम भारतीय आईसीएस अधिकारी बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ है? तो प्रथम आईसीएस अधिकारी बनने का गौरव सत्येंद्र नाथ टैगोर को प्राप्त हुआ है। अगला आगे एक चार्ट दिया गया है जिसमें ब्रिटिश भारत में लोक सेवा संबंधी आयोग दिए गए हैं, जिसमें एक तरफ आयोग का नाम दिया गया है, उसके उसका वर्ष दिया गया है और गवर्नर जनरल का नाम दिया गया है। तो सबसे पहला है एचिनसन आयोग। एचिनसन आयोग अठारह सौ छियासी ईस्वी में आया था और उस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड डफरिन थे। इस्लिंगटन आयोग, यह आयोग 1912 ईस्वी में आया था और इसके समय गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय थे। ली आयोग, ली आयोग 1923 ईस्वी में आया था और इसके समय गवर्नर जनरल लॉर्ड रीडिंग थे।
अगला है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत संघीय लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किस आयोग के सुझाव पर किया गया था? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत संघीय लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान ली आयोग के सुझाव पर आधारित था। भूमि आयोग के उद्देश्य से भारत में अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? तो भूमि सुधार के उद्देश्य से भारत में अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लागू की गई थी। अगला है, भारत में साम्राज्य विस्तार के उद्देश्य से सहायक संधि प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो भारत में साम्राज्य विस्तार के उद्देश्य से सहायक संधि प्रणाली की शुरुआत लॉर्ड वेलेजली के द्वारा किया गया था। सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम राज्य कौन था? तो सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम राज्य हैदराबाद था, जिसने सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में सहायक संधि स्वीकार की थी। व्यापकता का सिद्धांत या राज्य हड़प नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को किसके द्वारा लागू किया गया था? तो इन सबको लॉर्ड डलहौजी ने लागू किया था। अगला है, राज्य हड़प नीति में कहा गया कि ऐसा राज्य जिसका निर्माण अंग्रेजों के सहयोग से हुआ है, उन्हें राज्य के उत्तराधिकारी के लिए गोद लेने का अधिकार नहीं प्राप्त होगा। अगला है, किस रिपोर्ट के आधार पर डलहौजी ने अवध का अधिग्रहण किया? तो आउट्रम के रिपोर्ट के आधार पर डलहौजी ने अवध का अधिग्रहण किया था। व्यापक सिद्धांत के अंतर्गत अधिग्रहण किए गए राज्यों की सूची दी गई है, जिसमें एक तरफ राज्य दिया गया है और दूसरी तरफ वर्ष दिया गया है जब उसको अधिग्रहित किया गया था। तो सबसे पहले है सत, सतारा। सतारा को 1848 ईस्वी में अधिग्रहित किया गया था। उसके बाद है जैतपुर। जैतपुर को अठारह सौ उनचास ईस्वी में अधिग्रहित किया गया था। संभलपुर, संभलपुर को अठारह सौ उनचास ईस्वी में और बघाट को 1850 ईस्वी में। उदयपुर, उदयपुर को अठारह सौ बावन ईस्वी में अधिग्रहित किया गया था। झांसी को अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, नागपुर को अठारह सौ चौवन ईस्वी में और अवध को अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अधिग्रहित किया गया था। चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति किससे संबंधित है? तो चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति जॉन लॉरेंस से संबंधित है। किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में भारत पर ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो गया? तो लॉर्ड कैनिंग के कार्यकाल में भारत पर ईस्ट इंडिया कंपनी की कंपनी का शासन समाप्त हो गया था।
अगला है, वर्ष 1861 में भारतीय दंड संहिता आईपीसी इंडियन पिनल कोड किसके कार्यकाल में निर्मित की गई थी? तो आईपीसी का निर्माण लॉर्ड कैनिंग के कार्यकाल में किया गया था। राज उपाधि अधिनियम अठारह सौ छिहत्तर पारित करके महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि प्रदान की गई थी। तो महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की अपराधी उपाधि किस अधिनियम के द्वारा दिया गया था? तो राज उपाधि अधिनियम अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी के द्वारा। अगला है, लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में किस अकाल आयोग का गठन किया गया था? तो स्ट्रेची आयोग का गठन किया गया था और 1880 ईस्वी में भारत का प्रथम आयोग अकाल आयोग था यह। स्ट्रेची आयोग याद रखेंगे। भारत में अस्थायी स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? तो भारत में अस्थायी स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को माना जाता है। अगला है, ब्रिटिश कालीन में विभिन्न क्षेत्रों पर अधिकार। तो ब्रिटिश काल में विभिन्न क्षेत्रों पर कब कब अधिकार किया गया था और उस समय गवर्नर जनरल या वायसराय कौन थे, जिसमें एक तरफ देश का नाम दिया गया है, दूसरे तरफ वर्ष और एक तरफ दिया गया है गवर्नर जनरल और वायसराय। तो सबसे पहले देखते हैं नेपाल। नेपाल को 1816 ईस्वी में अधिकार किया गया था नेपाल पे और उस समय गवर्नर जनरल थे लॉर्ड हेस्टिंग्स। सिंध को 1843 ईस्वी में और सिंध को जब अधिग्रहित किया गया उस समय जो गवर्नर जनरल या वायसराय थे वो थे लॉर्ड एलनबरो। भूटान, भूटान को अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में अधिग्रहित किया था, किया गया था और उस समय जो अधिकारी थे उनका नाम था लॉर्ड लॉरेंस। और बर्मा को अठारह सौ पचासी ईस्वी में लॉर्ड डफरिन के समय में अधिग्रहित किया गया था। अठारह सौ उनचास ईस्वी में ब्रिटिश शासन में पंजाब का विलय हुआ। उस समय डलहौजी भारत का गवर्नर जनरल था। यानी पंजाब का विलय किसके समय में हुआ था, किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था? तो डलहौजी के समय में हुआ था। अगला टॉपिक है ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। तो आइए इसको देखते हैं। धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन दादा भाई नौरोजी ने किया था। वर्ष अठारह सौ बानवे में लिबरल पार्टी के टिकट पर ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय थे दादा भाई नौरोजी। और ये कब चुने गए थे? तो अठारह सौ बानवे ईस्वी में चुने गए थे। और ये किस पार्टी के टिकट पे चुने गए थे? तो लिबरल पार्टी के टिकट पे चुने गए थे। इतनी बातें याद रखिएगा। अगला है, Poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक दादा भाई नौरोजी ने लिखा था, दादा भाई नौरोजी के द्वारा लिखा गया था। यह विचार किसने दिया था दिया कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है? कार्ल मार्क्स ने यह विचार दिया था। औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था की श्रेष्ठतम पुस्तक इंडिया टुडे के लेखक कौन है? इंडिया टुडे के लेखक रजनीपम दत्त हैं। वर्ष 1907 में टिस्को की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो टिस्को की स्थापना 1907 ईस्वी में जे एन टाटा के द्वारा किया गया था। अगला है, कुटीर उद्योगों के विकास हेतु ऑल इंडिया स्पिनर्स एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो इसकी स्थापना महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। वर्ष अठारह सौ चौवन में Bombay spinning and winning company की सूती वस्त्र की फैक्ट्री किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो इसका स्थापना कावसजी डाबर के द्वारा किया गया था। अगला है, वर्ष अठारह सौ पचासी में भारत का प्रथम जूट मिल कहाँ स्थापित किया गया था? तो अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारत का प्रथम जूट मिल सोरामपुर में स्थापित किया गया था, पश्चिम बंगाल में। भारत का प्रथम चाय बागान कब स्थापित हुआ? तो भारत का प्रथम चाय बागान अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में स्थापित हुआ था। प्रसिद्ध इतिहासकार के एम पणिकर ने सत्रह सौ पैंसठ से बहत्तर ईस्वी के काल को डाकू राज कहा है। सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी के कार्यकाल को डाकू राज किसने कहा है? तो के एम पणिकर ने कहा है। ब्रिटिश कालीन कुछ प्रमुख कृषि पद्धतियाँ दी गई है, आइए इसके बारे में देखते हैं। एक तरफ प्रथा दिया गया है और दूसरी तरफ उसकी विशेषता दिया गया है। सबसे पहला जो प्रथा है वह है तिनकठिया प्रथा के बारे में जानते हैं। तो तिनकठिया प्रथा ये जो है चंपारण जो बिहार में पड़ता है, इसमें के किसानों को अपने अंग्रेज बागान मालिकों के अनुबंध पर, जो अंग्रेजी बागान मालिक थे उनके अनुबंध पे जो चंपारण के किसान थे वो अपनी भूमि के तीन बट्टा बीस भाग पर नील की खेती करना उनके लिए अनिवार्य होता था और इसको हम लोग तिनकठिया प्रथा के नाम से जानते थे। दूसरा है ददनी प्रथा। इस प्रथा के अंतर्गत ब्रिटिश व्यापारी भारतीय उत्पादकों, कारीगरों एवं शिल्पियों आदि से निर्मित माल प्राप्त करने के लिए अग्रिम अथवा पेशगी के रूप में धन देते थे। यानी जो भारतीय उत्पादक थे, जो भारतीय कारीगर थे, जो भारतीय शिल्पीय शिल्पियों थे, उन उनके द्वारा जो तैयार माल था उनको प्राप्त करने के लिए जो ब्रिटिश व्यापारी होते थे वो जो अग्रिम रकम देते थे, अग्रिम धन देते थे, उसको ददनी प्रथा का प्रथा के नाम से जाना जाता है।
आगे दिया गया है ब्रिटिश कालीन भू राजस्व व्यवस्था। तो आइए इसको देखते हैं। मुख्य रूप से इसको मुख्य रूप से इसका तीन भाग है, जिसमें पहला है अस्थाई बंदोबस्त या जमींदारी बंदोबस्त, दूसरा है रैयतवाड़ी बंदोबस्त और तीसरा है महलवाड़ी बंदोबस्त। तो रैयतवाड़ी बंदोबस्त की शुरुआत लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में, और नहीं माफ़ कीजिएगा, रैयतवाड़ी नहीं, अस्थाई बंदोबस्त। अस्थाई बंदोबस्त का शुरुआत या जमींदारी बंदोबस्त का शुरुआत लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था और वे अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में इसका शुरुआत किए थे। और रैयतवाड़ी बंदोबस्त का शुरुआत थॉमस मुनरो के द्वारा किया गया था 1820 ईस्वी में, और महालवाड़ी व्यवस्था का शुरुआत हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा 1822 ईस्वी में शुरुआत किया गया था। अब इसके क्षेत्र को देखते हैं कि कौन सा बंदोबस्त या कौन सा प्रथा किस क्षेत्र में से संबंधित था। तो अस्थाई बंदोबस्त या जमींदारी बंदोबस्त बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, बनारस और उत्तरी कर्नाटक में प्रचलित था, जबकि रैयतवाड़ी बंदोबस्त बम्बई, मद्रास, असम एवं समस्त ब्रिटिश भारत का इक्यावन प्रतिशत क्षेत्र पर था, जबकि अस्थाई बंदोबस्त मात्र उनतीस, उन्नीस प्रतिशत, नाइनटीन परसेंट जो है ब्रिटिश, समस्त ब्रिटिश भारत का नाइनटीन परसेंट पर अस्थाई बंदोबस्त था और समस्त ब्रिटिश भारत का इक्यावन प्रतिशत पर रैयतवाड़ी बंदोबस्त था और समस्त ब्रिटिश भारत का तीस प्रतिशत भाग पर महलवाड़ी बंदोबस्त था, जो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पंजाब के क्षेत्रों में प्रचलित था। भूमि अधिग्रहण सदैव के लिए जमींदारों को दिया गया था। जो जमींदारी व्यवस्था था उसमें, या जो अस्थाई व्यवस्था था, अस्थाई बंदोबस्त था, उसमें जो भूमि अधिग्रहण का अधिकार होता था उसको जमींदारों को दिया गया था, जबकि रैयतवाड़ी में भूमि का मालिक किसान को माना जाता था और महलवाड़ी में भूमि पर गांव का अधिकार होता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ब्रिटिश सरकार को राजस्व देने की जिम्मेदारी जमींदार की होती थी। किसमें? अस्थाई बंदोबस्त में। ब्रिटिश सरकार को राजस्व देने की जिम्मेदारी किसकी होती थी? जमींदार को होती थी। और रैयतवाड़ी में ब्रिटिश सरकार को राजस्व देने की जिम्मेवारी किसान को होती थी, या डायरेक्ट किसान से कर ले लिया जाता था, राजस्व ले लिया जाता था। और महलवाड़ी व्यवस्था में ब्रिटिश सरकार को राजस्व देने की जिम्मेदारी समस्त गांव के मुखिया की होती थी।
रैयतवाड़ी बंदोबस्त में कर का दर तैंतीस प्रतिशत से पचपन प्रतिशत था और महलवाड़ी में कर की दर साठ प्रतिशत तक थी। इन सारे नीतियों का क्या प्रभाव पड़ता है उसके तरफ एक नज़र दौड़ाते हैं। पारंपरिक अर्थव्यवस्था का विघटन हो जाता है, कृषकों को कृषकों की दरिद्रता स्थिति हो जाती है, कृषकों की स्थिति जो है वो दरिद्र हो जाती है, कृषि में ठहराव तथा अवनति हो जाता है, पुराने जमींदारों का उन्मूलन तथा नए जमींदारों का उदय हो जाता है एवं कृषि का वाणिज्यीकरण हो जाता है। इसके प्रभाव को देख लिए, आगे देखते हैं। आगे है, वह कौन सी भू राजस्व व्यवस्था थी जो सर्वाधिक ब्रिटिश क्षेत्र पर लागू की गई थी? तो वह रैयतवाड़ी भू राजस्व व्यवस्था थी जो सर्वाधिक क्षेत्रों पे उसको लागू किया गया था। अस्थायी बंदोबस्त का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो अस्थायी बंदोबस्त का सिद्धांत भू राजस्व के निर्धारण से संबंधित है। भारत में रेलवे का जनक लॉर्ड डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक माना जाता है। डलहौजी के प्रयत्नों के कारण महाराष्ट्र में सन अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने तक प्रथम रेल चलाई गई थी। रेलवे का जनक भारत में किसे माना जाता है? तो लॉर्ड डलहौजी को माना जाता है। गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स ने फार्मिंग सिस्टम का प्रभाव भू राजस्व को की वसूली के लिए किया था, इसको याद रखेंगे। अगला टॉपिक है सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो आइए इसके विषय में जानते हैं। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई थी? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम मेरठ से प्रारंभ हुई थी और वह तारीख था 10 मई अठारह सौ सत्तावन। चौंतीसवीं रेजिमेंट के सिपाही मंगल पांडे ने किस स्थान पर विद्रोह किया था? तो चौंतीसवीं रेजिमेंट के सिपाही मंगल पांडे ने बैरकपुर, जो कि पश्चिम बंगाल में पड़ता है, बैरकपुर बैरकपुर पे विद्रोह किया था। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम के प्रतीक क्या थे? तो अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था कमल और रोटी, कमल और रोटी। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था? तो वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण था एनफील्ड राइफल में चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग किया जाना।
अगला है, अंग्रेजों की विशेष अंग्रेजों की शेषकारी आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक एवं प्रशासनिक नीतियों के प्रभावों ने अठारह के विद्रोह को जन्म दिया था। अगला है, अठारह ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। अठारह ईस्वी के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो अठारह ईस्वी के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री पामर्स्टन था। अगला है, अठारह ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना कौन सी थी? तो पहली घटना थी सैनिकों का दिल्ली के लाल किला पर पहुंचना। अगला है, अठारह के विद्रोह में भाग लेने वाले सर्वाधिक सैनिक किस क्षेत्र के थे? तो सर्वाधिक सैनिक अवध क्षेत्र के थे। अगला है, अठारह ईस्वी में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो लॉर्ड कैनिंग ने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था। केंद्रीय संगठन की कमी तथा सुनियोजित रणनीति के अभाव में अठारह ईस्वी का विद्रोह असफल रहा था। अठारह ईस्वी के विद्रोह के असफल रहने के क्या कारण थे? उसका प्रमुख कारण था केंद्रीय संगठन की कमी तथा सुनियोजित रणनीति का अभाव। अगला है, लखनऊ में अठारह ईस्वी की क्रांति का नेतृत्व किस महिला ने किया था? तो लखनऊ में अठारह ईस्वी की क्रांति का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। अठारह ईस्वी के स्वाधीनता संघर्ष में प्रमुख भूमिका निभाने वाली रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो अठारह ईस्वी के स्वाधीनता संघर्ष में प्रमुख भूमिका निभाने वाली रानी लक्ष्मीबाई का जन्म वाराणसी में हुआ था। अगला है, रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में किसने पराजित किया था? तो रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में कैप्टन ह्यूरोज ने पराजित किया था। असम में अठारह की क्रांति का नेता कौन था? तो असम में अठारह ईस्वी की क्रांति का नेता दीवान मनीराम दत्त थे। अगला है, फैजाबाद से विद्रोह कर रहे किस क्रांतिकारी को पकड़ने के लिए अंग्रेजों ने पचास हजार रुपये का इनाम रखा था? तो वो थे मौलवी अहमदुल्ला। कानपुर से विद्रोह के न, का नेतृत्व कर रहे नाना साहब ने किस नाना साहब ने किसे अपना सेनापति नियुक्त किया था? तो नाना साहब ने तात्या टोपे को अपना सेनापति नियुक्त किया था और तात्या टोपे का नाम था रामचंद्र पांडुरंग।
अठारह के विद्रोह के दौरान मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर ने किसे अपना सेनापति नियुक्त किया था? तो बहादुर शाह जफर ने अपना सेनापति बख्त खां को नियुक्त किया था। अठारह ईस्वी के विद्रोह के प्रमुख केंद्र एवं प्रमुख विद्रोही नेता, इसका एक चार्ट दिया गया है जिसमें एक तरफ केंद्र दिया गया है, दूसरे तरफ विद्रोही नेता और और उसके बाद दिया गया है विद्रोह की तिथि क्या थी और उसके बाद उस विद्रोह को दबाया किसने, दमन किसने किया। तो सबसे पहले देखते हैं दिल्ली। तो दिल्ली में जो विद्रोही नेता थे वो थे बहादुर शाह द्वितीय और बख्त खां, जो बहादुर शाह द्वितीय के सेनापति थे, सैनिक का नेतृत्व करते थे। यहाँ पे दिल्ली में 11 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को विद्रोह की शुरुआत हुई थी और दिल्ली का विद्रोह का दमन निकलसन और हर्षन ने किया था। लखनऊ की बात करें तो लखनऊ में बेगम हजरत महल और बिरजिस कादिर थे और यहाँ पे 4 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को इसकी शुरुआत हुई थी और यहाँ पे इस विद्रोह का दमन कॉलिन कैंपबेल ने किया था। झांसी या ग्वालियर, यहाँ पे लक्ष्मीबाई एवं तात्या टोपे थे विद्रोही नेता तथा यहाँ पे भी 4 जून सत्रह अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को विद्रोह की शुरुआत हुई थी और यहाँ पे दमन करता थे जनरल ह्यूरोज। कानपुर, कानपुर में विद्रोही नेता थे नाना साहब और तात्या टोपे और यहाँ पे विद्रोह की शुरुआत 5 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को हुआ था और यहाँ पे विद्रोह का दमन कैंपबेल ने ही किया था। इलाहाबाद में लियाकत अली थे नेतृत्वकर्ता और यहाँ पे इलाहाबाद में विद्रोह की शुरुआत 6 जून पंद्रह सौ अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को हुआ था और कैप्टन कर्नल नील ने इस विद्रोह का दमन किया था। फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला नेतृत्वकर्ता थे और यहाँ पे शुरुआत जून अठारह सौ सत्तावन में हुई थी और दमनकर्ता थे कर्नल नील। जगदीशपुर में कुंवर सिंह और अमर सिंह थे और जगदीशपुर में शुरुआत 12 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को हुआ था और विलियम टेलर एवं विंसेंट आयर मिलकर इसका दमन किए थे। बरेली में खान बहादुर खां थे नेतृत्वकर्ता और इसमें बरेली में विद्रोह की शुरुआत जून अठारह सौ सत्तावन में हुआ था और विंसेंट आयर ने यहाँ के विद्रोह का दमन किया था। अगला है फतेहपुर। फतेहपुर में अजीमुल्ला थे नेतृत्वकर्ता और अठारह सौ सत्तावन में ही इसकी शुरुआत हुई थी यहाँ पे विद्रोह की और फतेहपुर में विद्रोह का दमन जनरल रेनॉल्ड ने किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर था। इन्हें इस विद्रोह का अखिल भारतीय नेता माना गया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का अखिल भारतीय नेता किसको माना गया था? तो बहादुर शाह जफर को माना गया था और उस समय यह मुगल बादशाह थे।
वर्ष अठारह के विद्रोह के दमन के पश्चात भारत शासन अधिनियम अठारह पारित किया गया। इसके माध्यम से भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से निकालकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला गया। भारत का अठारह के विद्रोह के बाद भारत शासन अधिनियम अठारह पारित हुआ था और इसी अधिनियम के द्वारा ही ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकार भारत पर से समाप्त हो गया और वह अधिकार चला गया ब्रिटिश क्राउन के हाथों में। अगला है, महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लाने की घोषणा कब की थी? तो इसकी घोषणा महारानी विक्टोरिया ने एक नवंबर अठारह ईस्वी को की, की थी। कब की थी? एक नवंबर अठारह ईस्वी को। अगला है, अठारह के विद्रोह के दमन के पश्चात भारतीय सेना का पुनर्गठन के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? तो अठारह के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय सेना के गठन, भारतीय सेना का पुनर्गठन के लिए पील आयोग का गठन किया गया था। अगला है, वर्ष अठारह के भारत शासन अधिनियम के द्वारा किसे भारत का प्रथम वायसराय बनाया गया था? तो भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग बने थे। अगला है, अठारह ईस्वी के विद्रोह में कौन सा शायर अंग्रेजों का आलोचक थी, आलोचक था? तो मिर्जा गालिब जो शायर थे वो अंग्रेजों का आलोचक थे। भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग तथा जमींदारों ने अठारह के विद्रोह में तटस्थता बनाई रखी थी। यानी अठारह के विद्रोह में कौन सहयोगी नहीं था? तो शिक्षित मध्यम वर्ग और जमींदार। अगला है, अठारह के विद्रोह के कारणों पर भारतीय भाषा में लिखे जा, लिखने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो यह थे सर सैयद अहमद खां। वर्ष अठारह के विद्रोह में बिहार का नेतृत्व जगदीशपुर के जमींदार वीर कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। बिहार का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो, तो जगदीशपुर के जमींदार वीर कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। अठारह ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सहायता सर्वाधिक सहायता की थी? तो यह थे ग्वालियर के सिंधिया, जिन्होंने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी। अठारह के विद्रोह पर आधारित कुछ पुस्तकें हैं और उसके लेखक, एक तरफ पुस्तक है और दूसरी तरफ उसके लेखक। पहला है द ग्रेट रिबेलियन, इसके लेखक हैं अशोक मेहता। उसके बाद है फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस, इसके लेखक है वी डी सावरकर यानी विनय दामोदर सावरकर।
अगला है 1857, 1857 इसके लेखक हैं S N Sen. Sepoy Mutiny and the revolution of अठारह सौ सत्तावन, इसके लेखक हैं R C Majumdar. History of Indian mutiny, इसके लेखक हैं टी आर होम्स। अगला है रिविलियन ऑफ रिविलियन अठारह सौ सत्तावन, इसके लेखक हैं P C Joshi. Causes of the Indian revolt, इसके लेखक है सर सैयद अहमद खान। आगे देखते हैं, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा है? तो बी डी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहकर लड़ाई कहा है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक संयंत्र की संज्ञा किसने दी थी? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर ने षड्यंत्र की संज्ञा दी थी। तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम न राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था, यह कथन किसका है? यह कथन आर सी मजूमदार का है। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन है? तो भारतीय स्वतंत्रता, भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार एस एन सेन है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर आधारित प्रमुख मत है। कुछ इतिहासकार हैं और उनके द्वारा दिए गए मत हैं, तो आइए देखते हैं। पहला है डॉक्टर एस एन सेन, इन्होंने जो कुछ धर्म के लिए लड़ाई, धर्म के लिए लड़ाई के रूप में प्रारंभ हुआ वह स्वतंत्रता संग्राम के रूप में समाप्त हुआ, ये एस एन सेन के द्वारा कहा गया है। अशोक मेहता ने कहा है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का स्वरूप राष्ट्रीय था। वी डी सावरकर ने कहा है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह एक सुनियोजित तथा राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम था, यह वी डी सावरकर के द्वारा कहा गया है। अगला है डॉक्टर आर सी मजूमदार, इन्होंने कहा है कि तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय संग्राम न तो न, न तो प्रथम न ही राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था। सर जॉन लॉरेंस ने कहा है कि यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था। बेंजामिन डिजरायली ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था, यह बोला है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था। किसने बोला है? बेंजामिन डिजरायली ने। पी रॉबर्टसन, इन्होंने कहा है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह केवल एक सैनिक विद्रोह था जिसका तत्कालिक कारण चर्बी युक्त कारतूस था।
टी आर होम्स यह सभ्यता और बर्बरता के बीच का संघर्ष बताया है। डब्ल्यू टेलर और जेम्स आउट्रम ने यह अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र माना है। और रीज ने कहा है कि यह ईसाई धर्म के विरुद्ध एक धर्म युद्ध था। रानी लक्ष्मीबाई के मृत्यु पर ह्यूरोज ने कहा था कि भारतीय विद्रोहियों में एक अकेली पुरुष थी।
यह एपिसोड यहीं पे समाप्त होता है। आधुनिक भारत को हम अगले एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। धन्यवाद।